नमस्ते मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gk help with JRB पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी एग्जाम 2019 के लिए इंपॉर्टेंट राजस्थान सामान्य ज्ञान के 25 क्वेश्चनों के बारे में। ये सभी के सभी 25 क्वेश्चन है दोस्तों, प्री बीएसटीसी एग्जाम पैटर्न पर आधारित है। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखना, क्योंकि अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में जब चित्तौड़ पर आक्रमण किया उस समय शासक थे। तो दोस्तों ध्यान रखना कि चित्तौड़ पर अकबर है वो पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में आक्रमण करते हैं। उस समय जो चित्तौड़ के शासक होते हैं वो होते हैं उदय सिंह। उदय सिंह जो कि महाराणा प्रताप के पिताजी थे, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरल लेक किस किले को जीतने में असफल रहा? तो दोस्तों जनरल लेक है ये लोहागढ़ किले को जीतने में असफल रहता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। दोस्तों लोहागढ़ दुर्ग है ये भरतपुर जिले में स्थित है। इस दुर्ग के चारों तरफ खाई बनी हुई है। इस खाई में जो पानी भरा रहता है ये पानी दोस्तों मोती झील से आता है। मोती झील से पानी सुजान गंगा नहर के द्वारा आता है, ये ध्यान रखना दोस्तों, सुजान गंगा नहर के द्वारा मोती झील से पानी इस लोहागढ़ दुर्ग के चारों तरफ बनी खाई में आता है। साथ ही दोस्तों आप ध्यान रख सकते हैं कि जयगढ़ किला जयपुर में स्थित है, अचलगढ़ किला सिरोही में स्थित है, बाला किला अलवर में स्थित है। ये बाला किला वाला क्वेश्चन दोस्तों 2018 का जो प्री बीएसटीसी एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय राजस्थान में कुल छह सैनिक छावनियां थी, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। दोस्तों ये छह सैनिक छावनियां कौन कौन सी थी तो आपको ध्यान रखना है एरिनपुरा, नसीराबाद, नीमच, ब्यावर, देवली और खेरवाड़ा। और दोस्तों अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कहां से हुई थी तो याद रखना नसीराबाद से। कहां से हुई थी? नसीराबाद से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत होती है। अगर डेट पूछ ले तो याद रखना अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत राजस्थान में होती है। अगर दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फ़ायदा मिल सके। तो लाइक जरूर किया करो दोस्तों वीडियो को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीमूचाणा कांड हुआ था। तो दोस्तों नीमूचाणा कांड हुआ था 1925 ईस्वी में, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। दोस्तों नीमूचाणा कांड किस जिले से संबंधित है? तो आपको ध्यान रखना है अलवर से। और वर्तमान टाइम में दोस्तों एक्यूरेट डेट बहुत पूछी जाती है और अगर आपको पूछा जाए तो ध्यान रखना एक्यूरेट डेट है 14 मई 1925 को नीमूचाणा कांड हुआ था, 1925 को दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता सेनानी प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली थी। तो प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली थी शाहपुरा, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति हुई। तो दोस्तों पृथ्वीराज रासो के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से हुई थी, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई की रचना है। एक दोस्तों पृथ्वीराज विजय भी है, ये रचना है जैनक की। किसकी है? जैनक की। तो आपको ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है, पृथ्वीराज रासो अलग है और पृथ्वीराज विजय अलग है। अगला क्वेश्चन है, अक्षय तृतीया किस महीने में मनाई जाती है जो अबुझ सवा के रूप में प्रसिद्ध है? तो दोस्तों अक्षय तृतीया वैशाख माह में मनाई जाती है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नुपुर आभूषण है हाथ का, पैर का, कलाई का, गले का। तो दोस्तों नपुर जो आभूषण है ये किसका है? पैर का, यानी कि बी ऑप्शन राइट है, ये पैर में पहना जाने वाला आभूषण है। अगला क्वेश्चन है, नागरचोल बोली बोली जाती है। तो बताइए दोस्तों जो नागरचोल बोली है ये किस जिले में बोली जाती है? ऑप्शन आपके सामने है, जोधपुर, बीकानेर, टोंक, बांसवाड़ा। तो दोस्तों इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, टोंक में बोली जाती है। अगला क्वेश्चन है, कटारगढ़ किस प्रसिद्ध दुर्ग का अंग है? तो दोस्तों कटारगढ़ जो ये है प्रसिद्ध दुर्ग कुंभलगढ़ का अंग, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोखेलाव महल भूरे खां की मीनार किस दुर्ग में स्थित है? तो दोस्तों चोखेलाव महल और भूरे खां की मीनार यह मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य शेखावाटी क्षेत्र का नहीं है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से कौन सा लोक नृत्य है वो शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है गिद्दड़, चंग, डफ, ढोल नृत्य। तो दोस्तों ढोल नृत्य ये शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित नहीं है, क्योंकि ढोल नृत्य का जो क्षेत्र है वो है जालोर।
क्योंकि ढोल नृत्य कहाँ का फेमस है? जालोर का। बाकी गिद्दड़, चंग और डफ ये शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित नृत्य है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से वाद्य यंत्र रहित कौन सा नृत्य है? दोस्तों ऐसा कौन सा नृत्य है जिसमें किसी भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता? तो याद रखना दोस्तों वालर नृत्य, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, किस वाद्य यंत्र में चमड़े की एक पट्टी पर 50-60 घुंघरू होते हैं? तो दोस्तों चमड़े की एक पट्टी पर 50-60 घुंघरू वो होते हैं रमजोल वाद्य यंत्र पर। किस वाद्य यंत्र पर? रमजोल वाद्य यंत्र पर, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, कर्नल जेम्स टोड ने किन्हें वनपुत्र की संज्ञा दी है? तो दोस्तों वनपुत्र की संज्ञा कर्नल जेम्स टोड ने भीलों को दी है। किसको दी है? भीलों को, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाई जयसिंह एक युग प्रवर्तक शासक थे, निम्न में से कौन सा विकल्प उनसे संबंधित नहीं है? दोस्तों ये चार जो विकल्प दिए गए इनमें से कौन सा विकल्प उनसे संबंधित नहीं है? तो देखते हैं दोस्तों, उन्होंने पांच वैद्यशाला बनवाई। तो दोस्तों सवाई जयसिंह ने पूरे भारत में अलग अलग स्थानों पर पांच वैद्यशालाएं बनवाई थी। किन किन स्थानों पर बनवाई थी? तो ध्यान रखना, उज्जैन, बनारस, मथुरा, दिल्ली, जयपुर। दोबारा बोल रहा हूं दोस्तों, उज्जैन, बनारस, मथुरा, दिल्ली और जयपुर, इन पांच स्थानों पर सवाई जयसिंह ने वैद्यशाला बनवाई थी। अगर क्वेश्चन आ जाए कि निम्न लिखित स्थानों में से किस स्थान पर सवाई जयसिंह ने वैद्यशाला नहीं बनवाई थी, तो याद रखना दोस्तों ये पांच स्थान अगर आपको याद है तो आसानी से इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। और बी कथन है, उन्होंने नक्षत्रों की शुद्ध सारणी जिज मोहम्मद शाही तैयार करवाई, यह भी सही है। सवाई जयसिंह ने जिज मोहम्मद शाही तैयार करवाई थी। और सी कथन है, सत्रह सौ सत्ताईस में जयपुर नगर की स्थापना की, तो सवाई जयसिंह ने सत्रह सौ सत्ताईस में जयपुर नगर की स्थापना की थी, यह भी सही है। और जो कथन है डी, उन्होंने मुगल बादशाह अकबर की सेवा की थी, ये गलत है दोस्तों, क्योंकि मुगल बादशाह अकबर और सवाई जयसिंह एक ही समय काल के नहीं है, क्योंकि अकबर हुआ था पंद्रहवीं शताब्दी में और सवाई जयसिंह हुए थे सत्रहवीं शताब्दी में। तो ध्यान रखना दोस्तों ये दोनों अलग अलग है। अगला क्वेश्चन है, जूनागढ़ प्रशस्ति बीकानेर के इतिहास से संबंधित है, इसके लेखक थे। तो दोस्तों जूनागढ़ प्रशस्ति है, इसमें बीकानेर का इतिहास वर्णित किया गया है और ये संबंधित है जेता से, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट है।
अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम इतिहासकारों ने किस चौहान शासक को राय पिथौरा से संबोधित किया है? तो राय पिथौरा से संबोधित किया है पृथ्वीराज तृतीय को, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। अगला क्वेश्चन है, रणथंभौर के पतन पर किसने कहा कुफर का गढ़ इस्लाम का घर हो गया? ध्यान देना दोस्तों, रणथंभौर के पतन पर किसने कहा कुफर का गढ़ इस्लाम का घर हो गया? ऑप्शन है अबुल फजल, अमीर खुसरो, अल बरूनी, बदायूनी। तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन राइट है, अमीर खुसरो ने यह कथन कहा था कि कुफर का गढ़ इस्लाम का घर हो गया। अगला क्वेश्चन है, किस राजपूत शासक की मृत्यु पर मुगल सम्राट औरंगजेब ने कहा कि आज कुफर का दरवाजा टूट गया? किसने कहा? औरंगजेब ने यह कथन कहा था कि आज कुफर का दरवाजा टूट गया। ऑप्शन है मान सिंह, जसवंत सिंह, राणा प्रताप, जय सिंह। तो दोस्तों जसवंत सिंह की मृत्यु पर औरंगजेब ने यह कथन कहा था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंधर्व बाईसी किसके दरबार की शोभा बढ़ाते थे? गंधर्व बाईसी दोस्तों बाईस अलग अलग विषय के विषय विशेषज्ञ थे जो कि प्रताप सिंह के दरबार की शोभा बढ़ाया करते थे, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सिरोही के पॉलिटिकल एजेंट थे। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सिरोही के पॉलिटिकल एजेंट थे जेडी होल, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। दोस्तों पॉलिटिकल एजेंट से संबंधित क्वेश्चन बहुत पूछे गए हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? तो याद रखना दोस्तों ईडन, मेजर ईडन। और मेवाड़ के कौन थे? तो सोवर्स। और मारवाड़ के कौन थे? मारवाड़ के थे मैकमोसन और कोटा के थे बर्टन। तो ये चारों ध्यान रखना दोस्तों, जयपुर के ईडन थे, मेवाड़ के सोवर्स, मारवाड़ के मैकमोसन और कोटा के मेजर बर्टन और सिरोही के कौन है? जेडी हॉल। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय एजीजी कौन थे? एजीजी की फुल फॉर्म होती है दोस्तों एजेंट टू गवर्नर जनरल, वो थे जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। कौन थे? जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय एजीजी थे। अगला क्वेश्चन है, बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो दोस्तों बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था श्री रामनारायण चौधरी ने, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों बेंगू जो स्थान है ये वर्तमान में चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। कहां पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ जिले में।
ये क्वेश्चन पूछा गया कि बेंगू जो स्थान है वो वर्तमान समय में कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना चित्तौड़गढ़ जिले में। और बेंगू किसान आंदोलन की शुरुआत होती है दोस्तों मेनाल से, मेनाल भीलवाड़ा से कब? 1921 ईस्वी में। और ये चार साल तक चलता है, यानी कि 1925 ईस्वी तक है। दोस्तों विजय सिंह पथिक के कहने पर रामनारायण चौधरी इस किसान आंदोलन का नेतृत्व करते हैं। दोस्तों इसी से संबंधित एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, वो याद रखना, तेरह जुलाई 1922। तेरह जुलाई 1922 को गोविंदपुरा गांव के पास एक सभा बुलाई गई। उस सभा पर ट्रेंच नामक अधिकारी ने, ट्रेंच नामक अंग्रेज अधिकारी था, उस सभा को घेर लेता है और उस पर गोलियां चलाता है, जिसके कारण यहाँ पर रूपा जी और कृपा जी धाकड़ दो किसान मारे जाते हैं। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये तेरह जुलाई 1922 की बात है, जो कि गोविंदपुरा ट्रेंच नामक अधिकारी ने गोलियां यहाँ पर चलाई, जिसके कारण दो किसान रूपा जी और कृपा जी मारे गए थे। और दोस्तों जब यह आंदोलन समाप्त हुआ था उस समय इसके नेतृत्व करता थे माणिक्यलाल वर्मा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा 1070 किलोमीटर है। इस सीमा के सबसे नज़दीक राजस्थान का कौन सा शहर है? तो दोस्तों सबसे नज़दीक जो शहर है वो है श्री गंगानगर, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए देखते हैं, राजस्थान का कानपुर। तो दोस्तों राजस्थान का कानपुर कोटा को कहते हैं। राजस्थान का पंजाब सांचौर को कहते हैं, ये भी सुमेलित है। राजस्थान की स्वर्ण नगरी जैसलमेर को कहते हैं। लेकिन ध्यान देना दोस्तों, राजस्थान का प्रवेश द्वार धौलपुर को नहीं कहते हैं। राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? भरतपुर को। अगर क्वेश्चन आ जाए कि राजस्थान का पूर्वी प्रवेश द्वार तो, तो उत्तर धौलपुर होगा, लेकिन राजस्थान का प्रवेश द्वार सीधा पूछा जाए तो ध्यान रखना दोस्तों भरतपुर है। तो इसका डी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न विकल्पों में वह जिला जो नागौर की सीमा को स्पर्श नहीं करता है। ऑप्शन है दोस्तों जयपुर, सीकर, भीलवाड़ा, जोधपुर। तो दोस्तों नागौर की सीमा को जो स्पर्श नहीं करता है वो जिला है भीलवाड़ा, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। दोस्तों अगर आपको मैप का पूरा नॉलेज है तो ही ऐसे क्वेश्चन आप कर सकते हैं। अपन मैप देखते हैं।
दोस्तों ये है राजस्थान का मैप। यहाँ पर देखिए नागौर जिला है। नागौर के साथ जिन जिलों की टच सीमा करती है वो है बीकानेर, चूरू, सीकर, जयपुर, अजमेर, जोधपुर और पाली। कुल सात जिले नागौर के साथ सीमा बनाते हैं, लेकिन जो भीलवाड़ा जिला है ये सीमा नहीं बनाता है, तो आपको ध्यान रखना है। राजस्थान का मैप पूरा भरना आना चाहिए, तभी आप ऐसे क्वेश्चन कर सकते हैं। तो चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब बात करते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। क्वेश्चन था, मेरी माँ रोती है तो रोने दो, मेरी माँ को हंसाने के लिए हजारों माओ को नहीं रुला सकता, यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन है प्रताप सिंह बारहठ का। किसका है? प्रताप सिंह बारहठ का, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपसे पुनः निवेदन करता हूं दोस्तों, क्वेश्चन का जवाब जरूर दिया करो। और अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन ऑफ द डे, आज का क्वेश्चन है, प्रतापगढ़ एवं बांसवाड़ा के मध्य भाग को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है छप्पन की पहाड़ियाँ, छप्पन का मैदान, गिरवा, घोड़वाड़। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको देना है वीडियो के कमेंट बॉक्स में। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।